एनम टीवी को सब्सक्राइब करें प्रेस करें बेल आइकॉन और पाएं मुंबाई नाभी मुंबाई एवं बॉल्यूड की ताजातरीन खबरें शातर भारती को, नंबई को, महराष्ट को जिस तरह से इनों ने दिखाया है कि जिन्दा कौम है उन सब को अलीगार मुश्लिमी युवर्स्टी के सलाम पेश करता हूँ जिस वक्त शातर भारती की तरफ से मेरे पास फोन आया कि हम लोग इस तूड़ेंट के प्रोग्राम कर रहे हैं, C.A. के खिलाब, उस वक्त अलीगार मुश्लिमी युवर्स्टी के हालात ऐसे नाजोख हालात थे कि शायद में वहां से उन सब को छोड़के नहीं आ सकता था कि पूरे क्यामपस में, पूरे क्यामपस में पुलिस ने तोड़ फोड़ की है, कई सुड़ेंट्स के हाथ कटे हैं, पैर टूटे हैं, ब्रें हैम्रेज हुआ है, ये हालात अलीगा मुश्लिमी युवर्स्टी के वाई सांचला के कहने पर और जो मुख्य मंतरी हैं उतर प मैं उतर प्रदेश चाहता हूं, बार अभी सीधा उतर प्रदेश से आ रहा हूं, वहां के मुख्य मंतरी एक ओनेरेबल पोर्स से बैठा आदमी ये बात कहता है, कि मुसल्मानों से बदला लीजी, ये मुसल्मानों की प्रॉपर्टीज को जब करिये, कब से मुख्य मंतरी जूडिश्री का काम करने लगे, ये मेरा सवाल, जब गुजराद में प्रॉपर्टी का नुक्सान हो रहा था, मुसल्मानों के घरों को कारोबार को जलाए जा रहा था, तब किसी नहीं आवास उठाई, कि इनकी प्रॉपर्टीज को जब करा जाए, जिन लोगों ने, जिन आज़रै एक ओनरेबिल प्राइम निस्टर, सिटिसरिशिब ये शेहरियत देने का काम नहीं कर रहे हैं, बलकि वो शेहरियत को जचीनने का काम लोगों नहीं के अगर उनको इतने ही फिकर होती, तो स्रीलंका के जितमिल क्रिश्टियन्स हैं, उनको शामिल क्यों नहीं किया रोहिंगिया के मुसल्मानों को शामिल क्यों नहीं किया, नेपाल के हिंदों को शामिल क्यों नहीं किया, पाकिस्तान के हमदियों शियां को शामिल क्यों नहीं किया ये एक conspiracy है ये conspiracy है जो 1923 से सावर्का के platform चल रही है और हिंदूों को मुसल्मानों को खिलाख भड़काया जा रहा है ये साज़िश तब से चल रही है हमें और आपको जिस नाम के लिए हिंदुस्तान मशूर है गंगर जमुनी तहजीब unity in diversity उसको बचा के रखना है कंदे से कंदा मिलाके हमें इस कानून के खिलाफ इस काले कानून के खिलाफ प्रदर्शन करना है और बताना है इस मोधी सरकार को कि हम वो लोग हैं अगर अपनी पे आ जाएं तो आपकी आपकी कुरसी दो मिनट में दो चुट्टियों में हिला सकत उत्तर प्रदेश के हालात से शायद आप लोग वाज़े हो या ना हमें बता दू आपको कि वहां पर उन्नीस मासूम बच्चों की जो प्रोटेस्ट में शामिल नहीं थे उनकी मौत हो चुकी घरों से उठा के उनको गोली हमारी जा रही है और पुलिस यह कह रही है कि हमने कोई गोली नीचे जिन बच्चियों की शादी होने वाले थी उनके घरों में दहेश के लिए जो माबाब से सामाने खिटा कर रहा था पुलिस वो तक ले गए दाड़ी पकड़ के मुसल्मानों की दाड़ी पकड़ के उनसे कहा जा रहा है कि तुम आतंगवादी हो तो पाक पकिस्तान चले जाना चाहिए सब लोग के सामने हैं मंझर जिस तरह से मेरट में अष्वी ये बात कहरे थे कि पाकिस्तान चले जओ मुसल्मान बच्चियों को तंग किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंद्री खामोश है और ये बात कहते हैं कि बदला लेंगे मेरी तर्खवास है महराश्ट के लोगों से क्योंकि आज मैं इस ताली जी जमीन से ये बात कहना चाहूंगा कि जो ज़स्बा महराश्ट के लोगों ने दिखाया है उसको मैं सलाम पेश करता हूँ क्योंकि हमें दो हमसे तो दाड़ी और टोपी देखके हमें ने सवाल हुए है कि अपनी नेशनलिटी को साविब करें और हम करते भी आएं लेकिन आज हम अपने आप को इतना मजबूत महसूस कर रहे हैं जिस तरह से हिंदुस्तान के आईन पे इन लोगों ने हमले की आए और आप सब की जमात ने एक माइनॉरिटी को मुसलमान हुआ जो साथ दिया है उसको मैं सलाम पेश करता हूँ वक्त ये बात हमसे कह रहा है कि इस कानून को समझे और आपस में मशवरा करने कि जब तक जब तक ये काला कानून वापस नहीं लिया जाएगा चाहे हमें जान की कुर्बानी भी देने पड़े इस मुल्क की खाते हम दोबार से देंगे लेकि हंदुस्तान को तुमारा बटने नहीं देंगे जून जुलाई में पिछले 6 साथ से सारी अवाम खामोश थी ये जानना बहुत जरूरी है कि आगे ऐसा क्या हुआ कि आज सड़कों पे लोग उतरा है क्योंकि आज पहली बार हिंदुस्तान के लोग बालूम हुआ कि उन से उनका वतन चीना जा रहा है उन से उनका वदन चीना जा रहा है हिंदु मुसल्मान जो आपस में भाई बनके रहते थे उनके बीश में नफरत घोलने का काम किया जा रहा है आज इसलिए मोदी जी महराज की सरजमी से बता देना चाहता हूँ कि आज हम लोग यूनाइट होके इन्शालला रहमान पहले इस बिल को वापस कराएंगे उसके पास आपको वापस कराएंगे इन्शालला और आज मैं आप लोगों से अपने दिल की बात पहना चाहूँगा कि जिस तरह से मैं महराश्क मैं पिछले तीन साल से तो नहीं आया हूँ आज आके मैं महसूश कर रहा हूँ कि मैं दाली भी देख रहा हूँ तिलक भी देख रहा हूँ और वाकई मुझे फक्र है कि ये मेरा देश है कोई बुलाए उन शेहंशा को कोई बुलाए उन शेहंशा को और दिखा कि यहां लोग दाली टोपी दिलक में बैटे हैं एक साथ और जो आप काम कर रहे हैं नफरत गोलने का वो अब नहीं चलने वाला इंशाल्ला हम लोग अलीग अनुस्णी उनिवर्सिटी या जामिया में लिया इसलामिया इस वक्त उस हालात से घुजर रहे हैं कि अल्ला ना करे किसी पर वो वक्त आए हमारे कैमपस में अन्डेक्लियर सेनडाई इंपोस करी जा रही है कैमपस को खाली कराया जा रहा है मुझे भी सीने पे रबर गुलेट हिट करी और इस तरीके से हम बता दूँ आपको कि थानों में ले जाके हम तक्रीबन सो बच्चों को उनकी दाड़ी पकड़के ये बात कही गई है ओन रिकॉर्ड है हम लोग उने रेपोर्ट में शामिल किये कि तुम पाकिस्तानी हो तुम आतक भेलाने आते हो और एक बच्चा इसका बनाम नहीं लोगा जो गहर मुसल्मान था वो उस भील में शामिल था जो प्रोटेस्ट कर रहे था उससे कहते हैं कि इन गगदारों के साथ मिलके तू भी गदार हो गया मतलब जो इनकी भाशा नह कोई लोग इस बात का वचल लेते हैं कि हिंदुस्तान के आइन पे कोई भी हमला होगा इंशालला मिलके लाई लगए अपनी बात को मैं खत्म करना चाहूंगा इस शेयर के साथ क्योंकि अधिकर से हूं आदत है दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे आजाद ही रहेंगे और आजाद रहेंगे इंशालला मिलके झाल झाल